Hello friends, welcome again to my YouTube channel. तो आज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं जो अभी कार्स ट्रेंडिंग में चल रही है, दो ही कार्स अभी ज़्यादा चल रही है जिसके बहुत सारे आपको एड्स वगैरह देखने को मिल जाएंगे। और अभी एक कार जो है XUV700, उसने तो मार्केट में धमाका ही हिला कर रख दिया है, क्योंकि इतनी कम प्राइस में उसने इतने शानदार ऑफर्स दे रही है और कितनी कितने बड़े बड़े फीचर्स जो कि रेंज रोवर में आते हैं और बड़ी बड़ी कार्स में आते हैं, वो फीचर्स आपको मात्र तेरह चौदह लाख की कार में मिल रहे हैं। तो इसके बारे में भी मैं आपको कुछ बताने वाला हूँ, तो वीडियो को पूरा ज़रूर देखना। और हम बात करने वाले हैं i20 के यहाँ पे एन लाइन वर्जन के बारे में। एन लाइन वर्जन की ऑफिशियल रूप से यहाँ पे प्राइसिंग निकल कर आ चुकी है और उसके वेरिएंट्स वगैरह सब कुछ निकल कर आ चुकी है। i20 का जो एन लाइन variant है उसमें आपको यहाँ पे दो वेरिएंट्स देखने को मिलेंगे, जिसमें कि एन सिक्स और एन एट। जिसमें कि आपको एन सिक्स variant है वो आपको I am T में देखने को मिलेगा और यहाँ पे जो एन एट variant है वो यहाँ पे आपको I am T और D C T I M T में दोनों में देखने को मिलेगा। Hyundai i20 N line का जो यहाँ पे वेरिएंट्स है, यहाँ पे N six I M T, N six I M T dual tone, N eight I M T, N eight I M T dual tone, N eight D C T और N eight D C T dual tone, यानी कि एन यानी कि जो एन एट variant होगा उसमें आपको डी सी टी भी देखने को मिलेगा और I am T भी, जबकि जो एन सिक्स है उसमें आपको मात्र I am T transmission ही देखने को मिलेगा। इन सभी वेरिएंट्स में और ट्रांसमिशन में आपको एक ही इंजन ऑप्शन देखने को मिलेगा, वो है पेट्रोल इंजन में टर्बो, यानी कि one litre turbo petrol engine. Company को इसमें I am T की जगह एक मैनुअल ट्रांसमिशन का ऑप्शन भी देना चाहिए था, क्योंकि बहुत से लोगों को मैनुअल ट्रांसमिशन पसंद है और मुझे भी मैनुअल ट्रांसमिशन ही पसंद है। इसमें आपको I am T D C T दिया तो यहाँ पे मैनुअल ट्रांसमिशन का ऑप्शन और देना चाहिए था। और यहाँ पे अब बात करते हैं यहाँ पे Hyundai i20 N line की प्राइसिंग के बारे में। तो नॉर्मल जो वेरिएंट्स आते हैं टर्बो के, उससे लगभग एक लाख रुपए बढ़कर आई है। मैंने पहले ही बताया था कि दस लाख से अंदर रखेंगे कुछ वेरिएंट्स को और कुछ को यहाँ पे ऊपर ले गए, क्योंकि यहाँ पे दस लाख से नीचे वाले वेरिएंट्स पर यहाँ पे टैक्स वगैरह कम लगता है और दस लाख से ऊपर जाते हैं यहाँ पे टैक्स वगैरह ज़्यादा हो जाता है। तो अब बात करते हैं इस कार की प्राइसिंग के बारे में। यहाँ पे एन सिक्स variant आपको I am T में और I M T dual tone में देखने को मिलता है। तो यहाँ पे जो I am T वाला ऑप्शन है उसमें आपको नौ लाख और चौरासी हज़ार रुपये एक्स शोरूम कीमत देनी पड़ेगी। और यहाँ पे जो एन सिक्स डुअल टोन का ऑप्शन है तो उसमें आपको नौ लाख और निन्यानवे हज़ार रुपये देने पड़ेंगे, यानी कि लगभग दस लाख रुपए। अब बात करते हैं N eight I M T के बारे में। तो यहाँ पे N eight I am T और N eight I M T dual tone option आते हैं इसमें। तो यहाँ पे जो एन एट I am T होगा उसमें यहाँ पे दस लाख और सत्तासी हज़ार रुपये आपको देने पड़ेंगे और N eight I M T dual tone होगा उसमें आपको ग्यारह लाख दो हज़ार रुपये देने पड़ेंगे एक्स शोरूम कीमत।
अब बात करते हैं यहाँ पे एन एट डी के बारे में और D C T dual tone के बारे में। तो यहाँ पे आपको जो एन एट डी सी टी देखने को मिलेगा वो यहाँ पे आपको ग्यारह लाख और पिचहत्तर हज़ार रुपये का देखने को मिलेगा। और यहाँ पे N eight D C T dual tone वाला ऑप्शन आपको ग्यारह लाख और नब्बे हज़ार रुपये का देखने को मिलेगा, यानी कि बारह लाख रुपये के लगभग यहाँ पे एक्स रूम कीमत इसकी पहुँच जाती है। और जब आप ऑन रोड खरीदोगे तो यहाँ पे डेढ़ लाख रुपए के लगभग आपके और लग जाएंगे। तो यहाँ पे बारह, तेरह, साढ़े तेरह लाख रुपए यानी चौदह लाख रुपए तक एक हैचबैक पहुँच चुकी है, जितने में कि आप एक्स वी या एक्स वी खरीद सकते हैं, XUV700 खरीद सकते हैं, यहाँ पे क्रेटा वगैरह, सेल्टोस वगैरह खरीद सकते हैं। तो आप कमेंट करके ज़रूर बताना कि i20 का जो NLine variant है जो कि इतना महंगा जा रहा है ऑन रोड में, क्या आपको वर्थ फॉर मनी लगता है या नहीं लगता, तो कमेंट ज़रूर करना। इसमें आप अगर यहाँ पे i20 एक हैचबैक में यहाँ पे साढ़े तेरह लाख रुपए खर्च कर सकते हो या नहीं कर सकते, जितने में कि आप यहाँ पे जो महिंद्रा की लग्जरी कार आ रही है XUV700 वो भी खरीद सकते हैं। और भी आपको यहाँ पे बहुत सी लग्जरी कार देखने को मिल जाएगी और ऐसी भी देखने को मिल जाएगी इस प्राइस रेंज में, जिसमें कि आप एक हैचबैक में इन्वेस्ट करना चाहोगे या नहीं करना चाहोगे, इसके ऊपर आप कमेंट ज़रूर करें। तो दोस्तों अब बात करते हैं यहाँ पे XUV700 के बारे में। तो इस कार की सबसे इम्पोर्टेंट बात है इसकी प्राइसिंग, यानी कि इस प्राइसिंग में आपको यहाँ पे रेंज रोवर जैसे स्मार्ट डोर हैंडल्स देखने को मिल जाते हैं, यहाँ पे एडास फंक्शन देखने को मिल जाता है जो कि आपको लगभग चालीस पचास लाख की कार्स में ही देखने को मिलता है। और भी लगभग 360 कैमरा और ए टू जेड सारी चीज़ें महिंद्रा ने इसमें डाल दी है और इसकी प्राइसिंग रखी है लगभग तेरह चौदह लाख रुपए। तो ये सभी को अचंभा हो रहा है कि इतनी कम प्राइसिंग क्यों रखी है। तो इसको लेकर एक ये भी लीक्स आ रही है कि इसकी प्राइसिंग बढ़ने वाली है थोड़ी दिनों में, क्योंकि महिंद्रा ने ऐसा सोचा है कि जैसे हम इसको कम प्राइस में लॉन्च कर देंगे और बाद में इसकी बुकिंग्स हो जाएगी, जैसे कि ये पचास हज़ार बुकिंग्स या लाख बुकिंग्स हो जाएगी इसकी, क्योंकि इसकी डिमांड बहुत है और इसकी इतनी बुकिंग्स हो जाएगी, लोगों के पास वेटिंग पीरियड पहुंच जाएगा दस महीने पंद्रह महीने तक का, तो फिर इसकी प्राइसिंग को बढ़ा देंगे। और लोगों को अगर ये दस महीने या नौ महीने की वेटिंग के बाद मिलती है और फिर एक लाख या पचास हज़ार रुपये महंगी मिलती है तो भी लोग इसको ख़रीद लेंगे, क्योंकि उनको पता है कि ऐसी कार दूसरी कहीं नहीं मिलेगी और फिर बाद में इसकी प्राइसिंग बढ़ा देंगे धीरे धीरे। तो ऐसा हो भी सकता है, क्योंकि जैसे कि hyundai i20 थी, उसकी भी प्राइसिंग कंपनी ने लगभग पाँच छः महीने बाद में, चार पाँच महीने बाद में बढ़ाती थी उसकी प्राइसिंग नए साल आते ही। तो इसकी प्राइसिंग हो सकता है कि नए साल में बढ़ जाए या हो सकता है कि दीपावली के आसपास ही बढ़ जाए, क्योंकि दीपावली के टाइम ज़्यादा बुकिंग्स होती है, ज़्यादा डिलीवरी होती है, तो दीपावली के आसपास भी बढ़ सकती है। और हो सकता है कि नहीं भी बढ़े, लेकिन ज़्यादा चांसेस है कि इसकी प्राइसिंग ज़रूर बढ़ेगी, क्योंकि सभी कंपनियां बाद में अपनी कार्स की प्राइसिंग बढ़ा सकती है। इसकी प्राइस तो लगभग पचास हज़ार रुपये से बढ़ सकती है या एक लाख रुपए भी बढ़ सकती है। एक लाख तो नहीं बढ़ेगी, लेकिन पचास हज़ार रुपये तक ज़रूर बढ़ जाएगी इसकी, चालीस पचास हज़ार रुपये हर वेरिएंट पर ज़रूर बढ़ जाएंगे इस कार में। लेकिन पचास हज़ार बढ़ने के बाद भी ये वैल्यू फॉर मनी कार है, क्योंकि ऐसे फंक्शन आपको किसी भी कार में नहीं मिलेंगे, ऐसे फीचर्स, ऐसी सेफ्टी और किसी भी कार में नहीं मिलेगी। अभी सेफ्टी के बारे में तो नहीं बोल सकते क्योंकि ये कार कितनी सेफ है अभी किसी को नहीं पता है, क्योंकि इसकी कोई भी अभी क्रैश टेस्ट रेटिंग वगैरह नहीं हुई है। लेकिन जो XUV500 थी वो सेफेस्ट कार थी, तो हो सकता है कि ये भी सेफ हो। तो यही था आज का वीडियो। अगर आज का वीडियो आपको पसंद आया तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। Thank you so much.